नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं काफ़ी इंटरेस्टिंग एक Act है जिसका नाम है Criminal Procedure Identification Act, यानी आपराधिक प्रक्रिया पहचान अधिनियम। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। ये क्या है, देखिए अगर आप इस नाम को देखें आइडेंटिफिकेशन, भाई इसमें आइडेंटिफिकेशन यानी पहचान की जाएगी, पहचान के लिए Act आया है। किसकी पहचान? देखिए पुलिस के द्वारा किसी व्यक्ति को जब गिरफ्तार किया जाता है तो उस गिरफ्तार किए गए व्यक्ति की कुछ मेजरमेंट लिया जाता है पुलिस के द्वारा। वो फॉर एग्जांपल भाई उसकी फिंगरप्रिंट ले लिए, उसकी फोटोग्राफ ले ली, तो वहां पर उस व्यापकता को बढ़ाया गया कि पहले भैया फिंगरप्रिंट लिया करते थे, अब फिंगरप्रिंट नहीं, अब हथेली का भी आप माप लीजिए, अब इसके अंदर अब पैरों का भी आप मेजरमेंट ले लीजिए कि उसके फुट इंप्रेशन भी ले लीजिए। तो अब इसके अंदर और ज्यादा व्यापकता बढ़ा दी गई, और ज्यादा बॉडी मेजरमेंट बढ़ा दिए गए हैं। और क्या इससे पहले भारत के अंदर कोई भी ऐसा Act नहीं था क्या? बेशक था, उसको ये रिप्लेस करने वाला है। तो उसमें क्या कमियां रह गई थी, हाँ उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। और खैर इसमें क्या-क्या कमियां हैं, भाई ये सही है, बिल्कुल सही नहीं है, इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। खैर वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए अप्रैल 2022 के अंदर संसद में पारित होने के बाद आपराधिक प्रक्रिया पहचान अधिनियम लागू हुआ है, यानी इसको इंग्लिश में नाम देंगे Criminal Procedure Identification Act. अब ये जो Act है ये रिप्लेस करने वाला है। पहले कौन सा हुआ करता था? पहले हुआ करता था हमारे पास कैदियों की पहचान अधिनियम 1922, हिंदी में बोले तो Identification of Prisoner Act 1920। देखिए ये एक colonial इरा का लॉ है, मतलब कि जो अंग्रेज हुआ करते थे, औपनिवेशिक युग हुआ करता था, उस वक्त का ये कानून है और उसको यहाँ पर रिप्लेस किया जाएगा इस Criminal Procedure Identification Act 2022 के द्वारा। अब यहाँ पर इस Act के द्वारा पुलिस को इतनी ज्यादा पावर दे दी गई है कि वो जो पुलिस अधिकारी हैं, जो आपराधिक मामलों में जो दोषी ठहराए गए हैं, जो गिरफ्तार किए गए हैं या फिर मुकदमे का जो सामना करने वाले लोग हैं, उनकी पहचान करने की पावर दी जाती है। मतलब कि उनके आइडेंटिफिकेशन को, उनको डेटा को कलेक्ट करने, उनके आइडेंटिफिकेशन, बॉडी मेजरमेंट का वहां पर लेने की पावर दी जाती है पुलिस को। इतनी ज्यादा पावर दे दी गई है इस Act में। खैर हम जानते हैं कि इस Act से देखिए यहाँ पर आपके सामने एक आइडेंटिफिकेशन जो पुराने वाला जो लॉ है या Act है, Identification of Prisoner Act और Criminal Procedure Identification Act, ये दोनों आपके सामने रखे गए हैं और उनके बीच में कंपैरिजन किया गया है। खैर इसको मैं अच्छे से अलग से समझाता हूं आपको। देखिए सबसे पहले समझिए ये है क्या, What is the Criminal Procedure Identification Act 2022। अब यहाँ पर समझिए जो पुलिस पुलिस के जो अधिकारी हैं, पुलिस को अपराधियों के साथ साथ, मतलब ध्यान से समझना, जो अपराधी हैं यानी कि जो convicted हैं, जो क्रिमिनल हैं, जो convicts हो चुके हैं, यानी कि एक एक्यूज होता है, एक कन्विक्ट होता है। कन्विक्ट यानी तब बनता है जब कोर्ट के द्वारा ये कह दिया जाता है कि सारे जो सबूत पेश किए गए हैं वो बिल्कुल सही है और यहाँ पर इसको इतनी साल की सजा दी जाती है, तो वो कन्विक्ट हो जाता है, वहां पे वो कन्विक्ट है। और एक एक्यूज, भाई उसके खिलाफ जो मामला कोर्ट के अंदर चल रहा है वो एक्यूज है किसी अपराध का। तो यहाँ पर जो एक कन्विक्ट है उसके साथ साथ जो अपराधों के जो आरोपी हैं, जो एक्यूज्ड हैं, उनके जो शारीरिक यानी जो फिजिकल है, उनके जो जैविक है यानी कि जो बायोलॉजिकल जो मेजरमेंट है, उनको लेने की कानूनी मंजूरी जो है वो अब पुलिस के पास आ गई है इस एक्ट के द्वारा। ध्यान से समझना भाई, एक्यूज तो कोई भी हो सकता है ना, किसी ने किसी के खिलाफ झूठा आरोप लगा दिया, वो एक्यूज हो गया। अब एक्यूज तो हो गया है तो अब वहां पर पुलिस जाएगी, उसके पास उसका फिजिकल और उसका बायोलॉजिकल मेजरमेंट वह ले लेगी। मतलब इतना आसान नहीं होगा, कुछ चीजें हैं इसके अंदर। कोई आप सोचें कि हाँ छोटे से काम के लिए उसके मेजरमेंट ले लिया जाएगा क्या, ऐसा नहीं है। आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में अभी बताऊंगा कि इसमें कौन कौन से कानून, मतलब कि कौन कौन से लोगों को या फिर कौन कौन सी कैटेगरी जो है उसके अंदर अगर आने पर कैसे फिजिकल और बायोलॉजिकल नमूने जो है वो वहां पर लिए जाएंगे। तो यहाँ पर जो ये कानून को जो है इस जो पुलिस को इतनी ज़्यादा मंजूरी देता है। और यहाँ पर यहाँ ध्यान रखना आपको CRPC 1973 की जो सेक्शन 53 या फिर 53 ए जो है इसके तहत जो है पुलिस जो ये डेटा जो है वो कलेक्ट करेगी। एक तो ये एक्ट हो गया, और इस एक्ट को अब यहाँ पर कहेंगे कि पुलिस जो है इस एक्ट को यूज कैसे करेगी, वो एक्ट को यूज करेगी इस CRPC 1953 की जो सेक्शन 53 और 53 का ए है इसके द्वारा जो है इस एक्ट को यूज किया जाएगा पुलिस के द्वारा। अब डेटा के अंदर जो नमूने इकट्ठे किए जाने वाले हैं वो क्या क्या हैं, देखिए इसके अंदर क्या क्या कलेक्शन हो सकता है। फिंगर इंप्रेशन हो गया, और एक पाम इंप्रेशन हो गया, फुटप्रिंट इंप्रेशन हो गया, फोटोग्राफ हो गया, और अब यहाँ देखिए आयरिश और रेटिना स्कैन, जो आप आधार कार्ड बनाने के लिए जाते हैं ना तब आपका आंखों का मेजरमेंट लिया जाता है, तो अब यहाँ पर भी लिया जाएगा। इसके अलावा जो यहाँ पर आपके सामने फिजिकल और ये बायोलॉजिकल नमूने, ये बहुत ज्यादा कंट्रोवर्शियल चीज आती है, बायोलॉजिकल मेजरमेंट आता है। उसके अलावा बिहेवियरल एट्रीब्यूट्स आ जाता है। बिहेवियरल एट्रीब्यूट मतलब कि आपके सामने जो सिग्नेचर है, जो आपकी हैंडराइटिंग है, और और भी कुछ चीजें हो सकती हैं इसके अंदर शामिल की गई हैं। इसके अलावा जो CRPC आपको ध्यान रखना है, ये सारा काम किसके द्वारा किया जाएगा, CRPC की जो है वो एक तरीके से प्रक्रिया देती है कि आप इन तरीकों को पालना करिए, इसके तहत ही जो है इस कानून का यूज किया जा सकता है। अब आगे चलते हैं, किसी भी निवारक निरोध कानून के तहत यानी कि जो प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ है उसके तहत अगर कोई व्यक्ति दोषी ठहराया गया है, जो हिरासत में लिया गया है, तो उस व्यक्ति को पुलिस अधिकारी या फिर जेल के अधिकारी को अपना जो मेजरमेंट प्रदान करने की, मतलब कि एक तरीके से कंपल्शन है, भाई आप मना नहीं कर सकते हो। कोई क्या कोई मना कर सकता है? मना कर सकता है। अभी मैं आपको बताऊंगा कि कौन इसके अंदर मना कर सकता है। कि फॉर एग्जांपल कि आप गए, आपका फिजिकल और बायोलॉजिकल मेजरमेंट लिया जा रहा है, तो आप कहेंगे कि भाई मैं नहीं देना चाहता, तो आप किस आधार पे नहीं देना चाहते हैं उसके बारे में भी इसमें वर्णन किया गया है। खैर यहां पर बोला गया अगर प्रिवेंटिव डिटेंट, अगर उसको डिटेंट किया गया किसके अंदर, प्रिवेंटिव डिटेंशन लॉ के तहत, तो वहां पर रिक्वायर्ड है कि भैया वो मेजरमेंट देगा पुलिस के द्वारा, पुलिस के द्वारा या पुलिस के द्वारा कोई ऑफिशियल वहां पर रिक्वायर किया गया तो उस पर वहां पर वो उसको मेजरमेंट देगा। और जो मेजरमेंट दिया गया है, जो डेटा कलेक्ट किया गया है, वो डेटा जो है वो किसके द्वारा सुरक्षित रखा जाएगा या किसके द्वारा स्टोर किया जाएगा, प्रिजर्व किया जाएगा, शेयर किया जाएगा, तो वो किया जाएगा राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो यानी कि नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के द्वारा ये सारा काम किया जाएगा। और यहाँ पर ये जो रिकॉर्ड है वो कितने सालों तक सुरक्षित यानी कि प्रिजर्व रखा जाएगा, 75 ईयर्स तक, यानी कि एक पूरी जिंदगी जो है यहाँ पर आप समझ लीजिए इस रिकॉर्ड को स्टोर किया जाने वाला है। इसका उद्देश्य जो है अपराध में जो शामिल जो लोग हैं उनकी एक तरीके से पहचान सुनिश्चित करना। अब सुनिश्चित करने के बाद जो एजेंसी है, जांच एजेंसीज हैं, तो जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, उनको जो केस जो वो उसके अंदर लगे हुए हैं इन्वेस्टिगेशन के अंदर, उनको वो केस सोल्व करने में हेल्प करना, तो ये ऑब्वियसली हेल्प करेगा। देखिए अब बहुत सारी चीजें जो हैं, ये जो Act आया है हमारे सामने, ये इंप्रूव करेगा कन्विक्शन रेट को। कन्विक्शन रेट को कैसे इंप्रूव करने का, देखिए जो हमारे देश में जो मर्डर केसेस हैं, मर्डर केसेस हैं, मर्डर केसेस के अंदर भाई 10 व्यक्ति जो हैं, 10 व्यक्ति इस मर्डर केसेस के अंदर शामिल हैं और इस 10 के अंदर दो ही जो लोग हैं वो एक्चुअल में जिन्होंने मर्डर किया है। अब यहां समझिए, 10 लोग जो थे यहां पर शामिल, शामिल का मतलब 10 लोगों के ऊपर शक किया गया और 10 लोगों के अंदर जो दो थे वो जिन्होंने एक्चुअल में मर्डर किया है। अब इन दो को टारगेट करना या फिर दो को पॉइंट आउट करना या दो को बाहर निकालना, ये एक होता है कन्विक्शन रेट। भैया आपने कर पाए कि नहीं कर पाए, वो हमारे देश में 44% है, तो कितना लो हम चल रहे हैं। इवन जो रेप होते हैं, रेप का 39% कन्विक्शन रेट है। अटेम्प्टेड मर्डर के अंदर हमारे देश में 24, 24% है, रोबरी के अंदर 38% है, डेकोटी होगी उसके अंदर 29% है। तो आप देखिए हमारे देश में कितना लो कन्विक्शन रेट चल रहा है। ऑब्वियसली ये जो Act है वो कन्विक्शन रेट को इंक्रीज करेगा। और बाकी जो देशों के अंदर देखिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, जिनके अंदर जो कन्विक्शन रेट है वो 97% तक चलता है। तो 97-90% जो कन्विक्शन रेट चलता है हमारे देश में वो 44, 44% ही कन्विक्शन रेट चल रहा है। तो ऑब्वियसली इन सब चीजों को सुधार के लिए जो ये कानून जो है वो लाया गया है। अब जो ये कानून जो है, what is the need to replace the previous act, क्या जरूरत थी? जैसे मैंने आपको बताया, एक तो कन्विक्शन रेट के अंदर इंक्रीजन हो गया, साथ ही साथ ये 1920 के जो Act था इसको रिप्लेस करेगा। देखिए रिप्लेस करने की मांग तो हमारे देश में बहुत टाइम से ही चल रही थी। हमारे देश में जो एक लॉ कमीशन है, लॉ कमीशन के द्वारा 87 जो है वो रिपोर्ट पेश की गई थी। उसमें कहा गया था कि आप इसको रिप्लेस कर दीजिए या इसके अंदर कुछ प्रावधान कर दीजिए, इसके अंदर अमेंडमेंट कर दीजिए। और सुप्रीम कोर्ट ने भी जो उत्तर प्रदेश वर्सेस राम बाबू मिश्र मामले के अंदर 1980 में सर्वोच्च न्यायालय ने भी ये निर्णय किया गया था, मतलब कि निर्णय लिया गया था कि भैया इसके अंदर भी इसमें फेरबदल की जरूरत है, इसको रिप्लेस की जरूरत है। और जो सिफारिशें पेश की गई थी लॉ कमीशन के द्वारा, उसमें कहा गया था कि हथेली का इंप्रेशन लीजिए जो आज ला दिया गया, हस्ताक्षर या लेखन का नमूना वो भी ला दिया गया है। और इसमें बोला गया था आवाज का नमूना भी, मतलब कि जो वॉइस है वो भी इसमें अंदर इंक्लूड की जाए। तो यानी कि जो इसमें शामिल करने का जो एवं माप है उसको, उसके जो दायरा है उसके विस्तार करने की मांग की गई थी, उसमें संशोधन करने की आवश्यकता थी, ये बात बोली गई थी। अब की बात नहीं है सोचें कि रातों ही रात इसके अंदर इंप्रूव किया गया, नहीं, बहुत टाइम से इसके अंदर इंप्रूवमेंट की मांग चल रही थी। इसके अलावा दूसरी सिफारिश जो थी उसके अंदर कहा गया था कि जो आप सीआरपीसी के तहत ये जो आप पावर दे रहे हो ना डेटा कलेक्ट करने की, आपको एक दूसरी भी बॉडी ऐसी बनानी चाहिए, ऐसा कुछ काम करना चाहिए जिसके तहत सैंपल जो है वो इकट्ठे किए जा सके। और विधिक आयोग के द्वारा यानी कि लॉ कमीशन के द्वारा यहाँ पर जो रिपोर्ट में यह कहा गया था कि संशोधन की आवश्यकता कई राज्यों द्वारा अधिनियम में किए गए कई संशोधनों में मतलब ये रिफ्लेक्ट होती है। इसके अलावा यह महसूस किया गया था कि जो फोरेंसिक जो फोरेंसिक में जो प्रगति के साथ साथ अधिक प्रकार के जो मेजरमेंट की पहचान की आवश्यकता है। देखिए आज की डेट में जैसे हम देख रहे हैं कितना टेक्नोलॉजी के अंदर बूम आ गया है, कितना फोरेंसिक फोरेंसिक एजेंसी जो है हमारे देश के अंदर या फिर दूसरे देशों की हम बात करें तो वहां पर कैसे कैसे मेजरमेंट लिए जा रहे हैं, तो उन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए ऑब्वियसली हमारे देश के अंदर भी इन मेजरमेंट को शामिल करने की जरूरत भी थी। अब इसका महत्व क्या है? महत्व यह है कि मॉडर्न टेक्निक आ गई है। देखिए इस अधिनियम उपयुक्त शरीर मापों को दर्ज करने के लिए एक आधुनिक तकनीकों का उपयोग का प्रावधान करता है, यानी मॉडर्न टेक्नोलॉजी जो है वो इसके अंदर यूज की जाएंगी। जो मौजूदा कानून है उसमें सीमित श्रेणी के जो दोषी हैं, यानी कि इस लिमिट के व्यक्ति, यानी भैया इसने ये अपराध कर रखा है तो ही जो है इसका फिंगरप्रिंट और फुटप्रिंट लिया जाएगा, उसकी अनुमति मिलती है। अब आज की डेट में कहा गया है कि भैया इस लिमिट को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए आप, मतलब कि यहाँ पर ज्यादा लोगों को लाइए यहाँ पर जिन्होंने अलग अलग जो कन्विक्ट मतलब कि जो अपराध कर रखे हैं आप उनकी श्रेणी को भी इसका इस लिमिट के अंदर ला दीजिए। तो इसमें ये सब चीजें की गई हैं और ये हेल्प करेगा इन्वेस्टिंग एजेंसीज को। देखिए जो व्यक्ति जिनका सैंपल लिया जा सकता है उनके दायरे का विस्तार जांच एजेंसियों को कानूनी रूप से स्वीकार्य प्राप्त सबूत इकट्ठा करने और आरोपी व्यक्ति के अपराध को साबित करने में मदद करेगा। मतलब कि यहाँ पर इतना ज्यादा दायरा बढ़ा दिया जाएगा कि भाई उसमें जो बायोलॉजिकल सैंपल है वो लिया जाएगा, सलाइवा हो गया उसका वो लिया जाएगा, साथ ही साथ इसमें फिजिकल मेजरमेंट में उसका फुटप्रिंट हो गया, उसके हस्ताक्षर हो गए, उसके जो हैंडराइटिंग है, इन सब चीज़ों को लिया जाएगा। ऑब्वियसली ये सारी चीज़ें जो है वो हेल्प करेगी पुलिस को जो सबूत इकट्ठा करने में, जो उसने अपराध किया है उसको साबित करने में ऑब्वियसली वो हेल्प करने वाली है। जांच को और अधिक सक्षम बनाएगा। यह उन व्यक्तियों के शरीर के उपयुक्त सैंपल लेने के लिए कानूनी स्वीकृति प्रदान करता है जिन्हें इस तरीके सैंपल देने की आवश्यकता होती है। मतलब कि पहले नहीं होती थी भाई, पहले ये कानून नहीं था तो वहां पर वो व्यक्ति बच जाता था, अब बचने की उम्मीदें कम हो गई हैं, यहाँ पर अब वो आपको उस तरीके के सैंपल देने की जरूरत है। और अपराध की जांच को अधिक कुशल और त्वरित यानी तेज करने तथा सजा दर को बढ़ाने यानी कन्विक्शन रेट को बढ़ाने में ये हेल्प करेगा। जैसे कन्विक्शन रेट मैंने आप लोगों को बताई है।
अब कानूनी मुद्दे, इससे रिलेटेड इश्यू क्या है? सबसे पहले आता है इसके सामने निजता का अधिकार, मतलब जो निजता का अधिकार है उसको ये लो कर रहा है, वॉयलेट कर रहा है प्राइवेसी को। देखिए, यह विधायी जो है प्रस्ताव न केवल अपराध के दोषी व्यक्तियों के, बल्कि जो प्रत्येक जो सामान्य भारतीय नागरिक है उसके जो निजता के अधिकार को कमजोर करता है। वो कैसे करता है इसको समझिए। ये जो कानून है वो किस पर लागू हो रहा है? देखिए, अगर आप प्रोटेस्ट में शामिल हैं, जो पॉलिटिकल प्रोटेस्ट में शामिल है, पुलिस अगर आपको पकड़ कर ले गई तो आपके सैंपल वहां पे ले लिए जाएंगे, इस चीज को ध्यान रखना, आपका मेजरमेंट वहां पे ले लिया जाएगा। दूसरी बात यहां पर यह बोली गई, ये एम्बिगुअस प्रोविजन है, मतलब अस्पष्ट प्रावधान है। जैसे ये रिप्लेस तो करेगा 1920 को, इसको रिप्लेस करने आ रहा है, तो यहां पर बोला गया है ये जैविक सैंपल यानी कि जो बायोलॉजिकल सैंपल इसके अंदर लिए जाएंगे उसमें इसका सही ढंग से वर्णन नहीं किया गया कि भैया आप इसमें कौन से बायोलॉजिकल सैंपल लेंगे। भाई बायोलॉजिकल सैंपल तो आपने बोल दिया, बायोलॉजिकल सैंपल में ब्लड भी आ गया, बाल भी आ गए, डीएनए भी आ गए, सब चीजें आ जाती हैं यहाँ पर। तो जब आप ये इन सब चीजों को आपने इसको क्लियरिफाई नहीं किया कि आप इसमें कौन सी चीजें शामिल कर लेंगे। ऐसा नहीं है कि आप ब्लड नहीं ले सकते, बाल नहीं ले सकते, डीएनए, ऐसा होता पहले होता था पहले, लेकिन इस सब चीज के लिए क्या होता था, हस्तक्षेप के लिए एक मैजिस्ट्रेट से एक लिखित स्वीकृति की आवश्यकता होती है। लेकिन अब इसमें पुलिस को दायरा बढ़, मतलब कि पुलिस को जब पावर मिल जाएगी वो ये सब चीजें कर पाएंगे। तो यहाँ पर बोला गया है कि आप ये सब चीजें कर रहे हो तो इससे एक अस्पष्टता आती है कि आप इसमें कितना इंक्रीज कर रहे हो। भाई रक्त, ब्लड, मतलब कि जो ब्लड हो गया, बाल हो गए, डीएनए हो गए, ये तो ठीक था, लेकिन इसमें और आप आगे कितना जाओगे। कितना का मतलब ये हुआ कि भाई आगे आने वाले टाइम में जैसे आपने नार्को परीक्षण हो गया या फिर ब्रेन मैपिंग हो गया, अगर ये होने लग गया तो भाई ये जो नार्को परीक्षण है वो इतनी आसानी से नहीं होता। मतलब इसके अंदर सोडियम पैल्थोम करके एक ट्रूथ सीरम जिसको कहा जाता है वो दी जाती है, जिसमें इंसान जो एक हाइपो जिसको क्या कहते हैं कि एक ऐसी निंद्रा के अंदर चला जाता है कि उसे फिर फिर सिर्फ और सिर्फ और सच ही बोलने लग जाता है। तो हिप्नोटाइज, हाँ हिप्नोटाइज जो है वो हिप्नोटाइज हो जाता है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ उसके मुंह से सच ही निकलता है। ब्रेन मैपिंग, जिसके अंदर कंप्यूटर के द्वारा उसके एक हेड पे एक हेलमेट तरीके रख दिया जाएगा, जो चिप लगी होती है जिसके अंदर उसमें ब्रेन मैपिंग, वो कब सच बोल रहा है, कैसे रिएक्ट कर रहा है, सब चीज़ों को बढ़ावा मिल रहा है। तो यहाँ पर जो जैविक सूचना की बात करें, बायोलॉजिकल की बात करें, तो इतनी सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं। तो आपने उसमें स्पष्ट नहीं किया है कि आप किन के बायोलॉजिकल सैंपल की बात कर रहे हो। इसमें 20 आर्टिकल है उसका उल्लंघन हो रहा है, 20 जो आर्टिकल है उसके 3, जिसमें खुद के प्रति आप वहां पर सेल्फ, वो होता है ना कि आप खुद के प्रति गवाही नहीं दे सकते, तो यहाँ पर ये सब चीजें हो रही हैं। इसके अलावा 21 आर्टिकल 14, इन सब चीजों का यहाँ पर वॉयलेशन हो रहा है। डेटा का प्रबंधन, देखिए आप हैंडलिंग डेटा की बात कर रहे हैं, हमारे देश में अगर हम बात करें, देखिए 75 साल तक आप डेटा रखने वाले, प्रिजर्व करने वाले, तो चिंताएं तो ऑब्वियसली बढ़ने वाली है कि आप उसको डेटा को संरक्षित यानी प्रेजर्व कैसे करेंगे, स्टोर कैसे करेंगे, उसे शेयर कैसे करेंगे, उसे नष्ट कैसे करेंगे, ये तमाम बातें हमारे सामने एक तरीके से चिंता का इशू बन के आते हैं। संग्रहण के परिणाम स्वरूप बड़े पैमाने पर निगरानी भी हो सकती है। इस कानून के तहत देखिए डेटाबेस को दूसरे डेटाबेस के साथ, मतलब कि दूसरा दूसरा डेटाबेस कैसे, अपराध और आपराधिक ट्रैकिंग नेटवर्क प्रणाली इसके साथ जोड़ा जा सकता है। ऐसा बोला जा रहा है कि जो आप डेटाबेस इसमें कलेक्ट करेंगे उस डेटाबेस को दूसरे डेटाबेस के साथ, कौन सा डेटाबेस दूसरा, crime and criminal tracking network and system, जो अभी मैंने हिंदी में बोला ना वो इंग्लिश में बोल दिया, उसके साथ इसको शेयर किया जाएगा। अब जो शेयर किया जाएगा तो क्या गारंटी है कि वो जो शेयर किया जाएगा उससे सब चीज़ें सही रहेंगी, वो सुरक्षित रहेगा, उसका कोई लीकेज नहीं होगा। तो ये सब चीज़ें हमारे सामने चिंता का इशू बन के आती हैं। अब बंदियों के बीच जागरूकता की कमी है, अवेयरनेस अमोंग डिटेनीज, मतलब कि अब देखिए हर व्यक्ति को अपना बायोलॉजिकल मेजरमेंट या सैंपल देने की जरूरत नहीं है। किन को जरूरत नहीं है? उन व्यक्तियों को जरूरत नहीं है जो महिला या बच्चे के विरुद्ध अपराध के आरोपी नहीं है। सात साल से कम के जो आरोपी हैं वो यहाँ पर, और साथ ही साथ इसमें ध्यान रखना जो महिला और महिला से आ, महिला और जो बच्चे हैं उनके विरुद्ध के अपराध के आरोपी नहीं है, तो वहां पर उनको ये जो नमूने हैं या फिर जो सैंपल है वो देने से वो मना कर सकते हैं। लेकिन उनके लिए उनको ऑब्वियसली उनको जागरूकता होनी चाहिए। अगर जागरूकता का अभाव है तो ऐसे बंदी मतलब कि जो मतलब कि अपने आप को रोक नहीं पाएंगे तो उनके सैंपल भी लिए जा सकते हैं। और पुलिस के लिए इस तरीके के इनकार की अनदेखी करना भी अधिक कठिन नहीं होगा। भाई अब पुलिस ने, इन्होंने तो मना कर दिया लेकिन पुलिस ने तो ले लिया, अब पुलिस भी बोले कि नहीं नहीं भैया उन्होंने तो हाँ भरी थी, उनकी सहमति से हमने लिया था। तो एक तरीके से यहाँ पर यह भी चीजें निकल कर आ रही हैं। आगे की राह क्या हो सकती है? देखिए गोपनीयता और डेटा की सुरक्षा जो चिंता है वो डेफिनेटली बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। ऐसे कार्य जिन्हें व्यक्तिगत प्रकृति के महत्वपूर्ण विवरणों जैसे कि उनमें उनका प्रेजर्व करना, उनको स्टोरेज करना, उनका डिलीट करना, ये सब चीजें शामिल हैं। तो हमारे देश में एक डेटा संरक्षण कानून का लागू होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, तब सब ये चीजें की जानी चाहिए। वह अगर ऐसा, ये मतलब कि अगर ऐसा कानून बनेगा तो फिर इनका उल्लंघन करने के लिए जो मतलब अगर कोई उल्लंघन करता है तो उनके खिलाफ सख्त सजा का प्रावधान किया जाना चाहिए। और यहाँ पर जो कानून परिवर्तन है, जो एजेंसियां हैं, ऑब्वियसली हमारे देश में नई टेक्नोलॉजी या फिर कहीं की दुनिया के अंदर नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, उनका उपयोग अगर हम नहीं करेंगे, उपयोग नहीं करेंगे तो जो अपराध से जिनका प्रति जो व्यक्ति है जिनके खिलाफ किसी ने अपराध कर दिया है वो उसका शिकार है, तो उनको इंसाफ नहीं मिल पाएगा। और एक जो राष्ट्र हमारा है, जो वहां पर जो अपराधी हैं वो खुले तौर पे घूम पाएंगे अगर हमने उन टेक्नोलॉजी का सही ढंग से यूज नहीं किया, जो जो नई नई टेक्नोलॉजी आ गई, तो ऑब्वियसली हमें उन टेक्नोलॉजी का यूज करना है। लेकिन आप उस टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं तो उसमें सही ढंग से उसको इम्प्लीमेंट किया जाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। और यहाँ पर जो आपने ये जो कानून लेकर आए हैं, ऑब्वियसली आप इसमें मेजरमेंट जो है वो इंक्रीज कर रहे हैं, सैंपल इंक्रीज कर रहे हैं, व्यापकता बढ़ा रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको कुशल विशेषज्ञ, जो फोरेंसिक लैब हैं और किसी भी आपराधिक मामले में जो शामिल संभावित अभियुक्तों की पहचान एवं विश्लेषण के लिए जो उन्नत, जो हाई टेक्नोलॉजी है, उनकी आवश्यकता को भी पूरा किया जाना चाहिए। जो जो नई नई जो गैजेट्स हैं वो आ गए हैं उनको भी यूज़ किया जाना चाहिए, उन सब चीज़ों को भी शामिल किया जाना चाहिए। केवल Act नहीं और भी चीज़ें जो हैं यहाँ पर लाई जानी चाहिए। तो ये तमाम बातें जो कही जा सकती हैं और ऑब्वियसली जो चीज़ आती है उसके खिलाफ भी कुछ ना कुछ उसमें कमियाँ रह जाती हैं, उसके खिलाफ भी कुछ ना कुछ चिंताएं वहाँ पर रह जाती हैं, ये सब चीज़ें नॉर्मल रहती हैं। खैर उम्मीद करता हूँ कि जो आज का जो टॉपिक है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया है तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कुछ ज़्यादा ही पसंद आए हैं तो भाई चैनल को मतलब शेयर भी कर सकते हैं, वीडियो को भी शेयर कर सकते हैं। पीडीएफ आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you.